कल पढ़े थे हम लोग स्पेसिफिक Cost of Capital, जिसमें सबसे पहले कि डिबेंचर के विषय में पढ़ा, और केडी निकालने के दो तरीके हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि डेट रिडीमेबल है कि इरिडीमेबल। अगर रिडीमेबल है तो छोटा वाला फॉर्मूला लगेगा या बड़ा वाला? रिडीमेबल है तो बड़ा वाला, ठीक है। केडी निकालते समय एक बस याद रखना कि इंटरेस्ट पे टैक्स सेविंग्स होता है, आई वन माइनस टैक्स होता है। लेकिन जहाँ बात आती है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का, सेम ही है, बस वहाँ प्रेफरेंस डिविडेंड में वन माइनस टैक्स नहीं होता। फिर कल कुछ पढ़ा था केई, उसके बाद, और केई में दो तीन मॉडल है, सी ए पी एम है, डिविडेंड ग्रोथ मॉडल है और अर्निंग प्राइस मॉडल है, बहुत सारे मॉडल है, वैसे तो और भी है पर हमारे काम के नहीं है। तो उसमें सी ए पी एम में एक फॉर्मूला पढ़ा था, R F plus beta R M minus R F, एक एग्जाम्पल भी बनाया था। सेकंड लिखोगे dividend growth model, dividend growth, इसको और किस नाम से पुकारा जाता है? डिविडेंड डिस्काउंट मॉडल। सर इसी को कुछ और नाम बोलते हैं क्या? गॉर्डन्स मॉडल। हालाँकि ये शब्द बार बार यूज होगा, एक चैप्टर आएगा डिविडेंड, उसमें से यूज होगा, ठीक है। अब बहुत सिंपल है, ऐसा नहीं है कि कुछ स्पेशल है, एक बस सिंपल सी बात पूछ रहा हूँ मैं आपसे कि यार हम इक्विटी शेयर खरीदते हैं तो हमें कुछ ना कुछ तो मिलता है, क्या मिलता है? डिविडेंड पक्का मिलता है या एक्सपेक्टेशन है? एक्सपेक्टेशन होता है, है ना। मतलब यार हम अनुमान लगाते हैं कि रिलायंस का शेयर खरीदेंगे तो हमको कितना डिविडेंड मिलेगा, और जिस दिन शेयर खरीदते हैं उसी दिन डिविडेंड मिल जाता है।
एक साल बाद मान लो आज डिविडेंड खरीदा तो अगले साल, तो एक साल बाद जो डिविडेंड मिलेगा, वैसे डिविडेंड को मालूम है क्या बोला जाता है, डी, पर एक साल बाद जो डिविडेंड मिलेगा उसका नाम बोलो, डी वन। क्या हो गया? <laughs> अच्छा, अभी जो डिविडेंड मिला है जस्ट डी जीरो, वाह। दो साल बाद जो डिविडेंड मिलेगा डी टू, एक साल पहले जो डिविडेंड मिला डी माइनस वन। अरे यार सिंपल है ना। <laughs> ओके, अब यार हमारा अनुमान है कि आज हम रिलायंस का शेयर खरीदेंगे तो आज जो प्राइस चल रही है वो चल रही है नब्बे रुपया, तो आज नब्बे रुपये लगाएँगे और हमें ऐसा लग रहा है कि एक साल बाद हमें बारह रुपये डिविडेंड के रूप में मिल जाएगा। रिलायंस के पास पैसा कितना आया आज एक शेयर पे? नब्बे, और रिलायंस को डिविडेंड कितना देना पड़ेगा? बारह। परसेंटेज बता सकते हो कितना परसेंटेज कॉस्ट पड़ रहा है? बिल्कुल सिंपल, कैसे निकाला? Twelve divided by nineteen. Twelve का नाम क्या है? डी वन, इसका नाम फेस वैल्यू नहीं, आज का प्राइस है, मार्केट प्राइस, जिसको बोलते हैं P zero, P zero zero, P zero मतलब कब का प्राइस? दो साल बाद के प्राइस को क्या बोलेंगे? पी टू। वाह <laughs> मजा आ गया, पी टू। तो ये सब सर ये पी टू लिखेंगे कि price after two years P two लिखेंगे, पी टू यूज होता है। पर यार क्या लगता है कि रिलायंस हमेशा इतना ही डिविडेंड देगा कि ग्रोथ भी होता है? ग्रोथ भी होता है। अब सर ग्रोथ कैसे निकलता है वो मैं बाद में समझा दूँगा, वो डिविडेंड में आएगा B into R etcetera etcetera, sustainable growth rate. अभी सिंपल सा फॉर्मूला है, D one divided by P zero, कितना परसेंट आया था?
Thirteen point
thirteen point three three. और मैं कह रहा हूँ कि ये डिविडेंड की जो इनकम होगी होगी, साथ में आपका कैपिटल एप्रिसिएशन भी तो हो रहा। कैपिटल एप्रिसिएशन समझते हो? जो शेयर का प्राइस है वो भी तो बढ़ रहा है, डिविडेंड जो मिल रहा है उसका परसेंटेज, शेयर का प्राइस भी तो बढ़ा। और मैं कह रहा हूँ शेयर का प्राइस दो परसेंट से बढ़ा, तो बताओ आपकी टोटल कमाई कितने की है? शेयर का प्राइस दो परसेंट से बढ़ गया और डिविडेंड का कितना मिल रहा है? Thirteen point three three percentage. तो बता सकते हो कितना? दूसरे लैंग्वेज में समझा, चलो अब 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 अच्छे से बताओगे, ठीक है, आराम से सोचना।
आपका ये कहना कि पंद्रह परसेंट को दो परसेंट से बढ़ाते हैं तो फिफ्टीन, दस परसेंट को दो परसेंट से बढ़ाओ, कितना आ रहा है? हाँ, टेन परसेंट को टू परसेंट से बढ़ाइए, ten point two की ट्वेल्व।
Two ten point two point two.
अच्छा, पहले ना सीए का जो रिजल्ट आता था ना वो दस परसेंट ही आता था, अब दो परसेंट बढ़ गया, मतलब टेन पॉइंट टू हो गया। मतलब परसेंटेज को परसेंटेज से बढ़ाते हैं तो इसका मतलब ऐड होता है। ट्वेल्व परसेंट ना यार, ये फाइनल तक याद रखना प्लीज, ठीक। ओके सर, ओके, कोई बात नहीं। एक सिंपल सी बता, आज मैंने शेयर खरीदा जिसको मैं पी जीरो बोल रहा हूँ, कितने रुपए में खरीदा? नब्बे। और मुझे डिविडेंड मिला कितना रुपए एक साल बाद? बारह। और शेयर जो है उसकी कीमत एक साल बाद हो गई ninety one point eight zero. अब ध्यान से समझना मेरी बात भाई, आज मैंने पैसा लगाया, कितना लगाया? नब्बे रुपये। मुझे क्या मिला? बारह, बारह रुपये ये मिला और ninety one point eight zero का मैंने शेयर बेच दिया। बताओ मुझे कितने परसेंटेज की कमाई हो रही? परसेंटेज नो, कॉमन सेंस है, कितना रुपया कमाया बस इतना बता दो। बारह तो ये कमाया डिविडेंड का, और एक रुपया अस्सी पैसा ये, तो, तो टोटल कितना कमाया? तेरह रुपया अस्सी पैसा। फिफ्टीन पॉइंट, तो वही तो मैं कर रहा हूँ ना यार। आप, आपने बारह डिवाइडेड बाय नब्बे किया तो कितना आ गया था? Thirteen point three three percent. और ये भी तो ग्रो हो रहा है, और ये कितने परसेंट से ग्रो हो रहा है? दो परसेंट से, तो टोटल कितना आ गया? Fifteen point three three percent. वही किया मैंने, ये अच्छे से समझ में आता, कॉमन सेंस लगाया आपने, है ना सर। लेकिन फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, कॉमन सेंस हमारा कभी चलता कभी नहीं चलता है। तो लिखोगे के ई इज इक्वल, फॉर्मूला लिख रहा हूँ, क्या आ जाएगा? डी वन, नीचे क्या? पी जीरो, तो ये तो थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री आ जाएगा, प्लस जी ग्रोथ, जी मतलब ग्रोथ, और फिर लास्ट में इंटू हंड्रेड कर लेना तो परसेंटेज आएगा। वैसे हम नहीं लगाते, बस इतना भी कर लेंगे तो हो जाएगा सर। अगर हम इंटू हंड्रेड वो देख लेना मैथ्स तो आप समझदार हो। बस ये आपका ऐसा फॉर्मूला है जो आपकी पूरी ज़िंदगी मतलब कम से कम दो साल तो साथ रहेगा, ठीक, दो तीन साल इस फॉर्मूले के। ये सर ये फॉर्मूला बनाया किसने था, क्या नाम था उसका? गॉर्डन। डिविडेंड में पढ़ाऊंगा अच्छे से। ओके, डी वन मतलब सर लिखवा दो ना प्लीज, लिखवा देता।
डी वन मतलब एक्सपेक्टेड डिविडेंड बोल दूँ, एक्सपेक्टेड डिविडेंड पर शेयर। अब इंस्टीट्यूट क्या करता है, आपको डी वन देता ही नहीं। इंस्टीट्यूट ये बोलेगा देखो जी अभी डिविडेंड हमने अभी पैट किया है पंद्रह रुपए, मान लो अभी पैट किया कितना पंद्रह, इसको क्या मैं बोल रहा हूँ डी जीरो, और ये अनुमान है कि अगले साल दस परसेंट बढ़ा कर देंगे, तो अगले साल का डिविडेंड निकाल सकते हैं। अभी पैट कितना किया है पंद्रह रुपए, और नेक्स्ट ईयर दस परसेंट बढ़ा कर देंगे। आराम से सोच लो, अभी कितना दे रहा है पंद्रह को दस परसेंट से बढ़ाओ fifteen plus ten percent sixteen point five. तो सिक्सटीन पॉइंट फाइव कब का डिविडेंड मिला, निकला डी वन निकला। तो डी वन निकालने का फॉर्मूला क्या हो सकता है, D D zero plus G, पर और प्यार से लिख सकते थे D zero one plus G. मैं, मैं करवा रहा हूँ, करो। If D one is not given then it is calculated as under. Sir इससे क्वेश्चन आएगा कि हंड्रेड परसेंट, क्योंकि ये वाला जो टॉपिक है दो जगह कवर है, यहाँ भी है और डिविडेंड चैप्टर में। डिविडेंड में ये सब नहीं लिखवाऊंगा, सीधा कहूँगा। तो डी वन निकालने का, सर डी वन ऐसा नहीं, ऐसा बड़ा वाला लगता। तो डी वन निकालने का फॉर्मूला क्या है, D zero one plus G, मतलब पंद्रह into one point one zero, future value निकालें। सर ग्रोथ रेट कैसे निकाला जाता है, ग्रोथ रेट का भी होता है, पर ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा यहाँ नहीं डिस्कस करना, ये डिविडेंड चैप्टर में करना, यहाँ है भी नहीं टॉपिक। अब क्या मैं आपको ये दे दूं, ये दे दूं, ये भी दे दूं, तो क्या के निकाल सकते हैं? बस यही चैलेंज रहेगा। चलो ठीक है, निकालो फिर, लिखोगे एग्जाम्पल।
D zero rupees five, P zero rupees sixty, growth rate आठ परसेंट, यही क्वेश्चन मार्क। हाँ जी, कुछ कहना चाहते हैं? सत्रह परसेंट। मैंने कहा ना कि इतना आसान नहीं है जितना nine point seven two. K E is equal D one कितना है भाई? मतलब five into one point zero eight ले लूँ, है ना? Okay sir, divided by sixty. अब जब यहाँ प्लस जी कर रहे हैं तो आपको पॉइंट जीरो एट करना पड़ेगा यार, आठ के साथ तो परसेंटेज लगा हुआ है ना, या तो आप इसको परसेंटेज में बना लो, इंटू हंड्रेड कर दो और फिर प्लस आठ कर दो, ठीक है, वो भी चलेगा, इंटू हंड्रेड करके प्लस आठ कर दीजिए। पर मैं कहता हूँ अगर मैं इसको यहाँ पॉइंट जीरो एट कर दूँ तो भी तो कोई गुनाह नहीं है, बस आठ परसेंट की जगह पॉइंट जीरो एट। अब आज आंसर जो आएगा उसमें इंटू हंड्रेड कर दें, five into one point zero eight divided by sixty plus point zero eight, जो भी आया सेवनटीन परसेंट करेक्ट आंसर है, ठीक है। पहला क्वेश्चन था तो चलो कोई बात नहीं। अच्छा परसेंटेज की कोई वैल्यू, ठीक है, ओके सर। दूसरा क्वेश्चन कम से कम ये निकाल लेना, D zero Rupees five. Growth rate इस बार चेंज कर देता हूँ आठ परसेंट। यही कितना है? सत्रह percent. P zero question mark. ऐसा नहीं, रिटर्न में, रिटर्न में जी। <laughs> के का फॉर्मूला क्या है? पी वन प्लस जी है। के माइनस जी चलेगा ना यार। P one divided by P zero, P zero बराबर P one divided by K minus G. ये पी जीरो निकालने का फॉर्मूला सर कुछ भी नहीं किया है। हाँ सर, इससे इसमें पुट करके तो आ सकता है ना यार, हम जबरदस्ती क्यों टाइम पास कर रहे हैं? टाइम पास नहीं है, वो बहुत बड़ा फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, तो लिखना है। ओके सर, तो D one D one D one five point यही कितना है? Point one seven minus point zero eight, तो आंसर आ जाएगा रुपीस।
हो गया, चलो ठीक है, अब करके बता दो। टी जीरो कितना है? पाँच। टी जीरो कितना है? सिक्सटी। के कितना है? पंद्रह परसेंट। जी आप भी जानते हो सच, एट परसेंट सच जानते हो। अगले एग्जांपल में मैं देखता हूँ ना कितना स्पीड है। अब मुझे आठ परसेंट निकाल कर बताओ, गुना भाग जो करना है करो, पर आठ परसेंट। आ गया कॉपी। फाइव पॉइंट फोर कहाँ से लाया डी? फाइव पॉइंट फोर लाया कहाँ से? क्यों? जीरो पॉइंट जीरो एट सारी दुनिया जानती है, जीरो पॉइंट जीरो एट है। हाँ आप कुछ भी करो, मैंने कहा ना प्लस माइनस गुना भाग जो करना है करो, आंसर चाहिए। आंसर चलो मैं बता देता हूँ, आठ परसेंट। हाँ तो जो पता निकालो ना उसको, सब तो पता। सोचो करो, थोड़ा सा सोचो, ये एग्जाम का क्वेश्चन है। आ गया डी वन फाइव पॉइंट फोर लिए हो क्या?
आ गया।
हम्म।
नहीं, मेरा जीरो पॉइंट
इनको ऐसा लग रहा कि कभी भी बड़े वाले से छोटे वाले को डिवाइड करते, छोटा वाला हमेशा नीचे जाता है, बड़ा वाला ऊपर जाता है, ऐसा लग रहा होगा इन लोगों को, है ना। मतलब आप सिक्सटी फाइव कितना आया था लास्ट में? लास्ट में कितना है आपको? आपको जो आप लास्ट सिक्स जी बच रहा है, सिक्सटी फाइव बच रहा होगा, तो आप सिक्सटी फाइव में फाइव पॉइंट टू को डिवाइड कर रहे हो, जबकि ऐसा नहीं होगा, सिक्सटी फाइव डिवाइड होगा, five point two divided by sixty five होगा। हाँ।
तो इधर नहीं जाएगा।
फाइव वन प्लस जी, हे भगवान, अभी तो बच्चा क्वेश्चन डाला था यार मैंने, वो तो पिक्चर बाकी है, और इसमें तो आंसर भी पता था आपको। आ गया है क्या? यही कितना है और जी तो जी है। मैंने पी जीरो का फॉर्मूला लगा लिया, बाकी आप इसको जो लगाना लगा। Sixty into point one seven, तो सर ये कितना आ जाएगा? Ten point two minus sixty G, five plus five G, तो इधर जाके माइनस हो जाएगा, यहाँ फाइव पॉइंट टू हो जाएगा क्या? नहीं, सिक्सटी फाइव जी इधर कर लेता हूँ, और इधर कितना आ जाएगा? Five point five point two, तो G is equal to five point two divided by sixty five point zero eight, that is eight percent. ठीक, लिखो अगला एग्जाम्पल। अभी तो पता था ना आंसर, अब पता नहीं है। डी जीरो चार रुपये, P zero fifty, K E sixteen point one percent, growth question mark. अब निकालो।
परसेंटेज में सेवन पॉइंट फाइव ठीक नहीं। हो गया एग्जाम काम का एग्जाम्पल है, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन होता है बहुत। सपोज डी जीरो डी सिक्स, ठीक है सर, और ग्रोथ रेट है पाँच परसेंट। ये ग्रोथ रेट कब का है, फ्यूचर का है कि पास्ट का है? जनरली ये फ्यूचर का ही होता है, पर क्योंकि डी जीरो दिया रहता है ना, तो हम सोचते हैं कि पास्ट का भी यही होगा, इसलिए हम डी वन निकालते समय हम क्या बोलते हैं, सुनना ध्यान से, कि यार पिछले साल भी यही ग्रोथ रही होगी, हालाँकि पिछले साल कुछ और, अगर डी वन दे देते तो बात खत्म। पिछले साल क्या ग्रोथ है हमको मतलब नहीं है, हमको फ्यूचर, ये ग्रोथ रेट फ्यूचर का है, पर मजबूरी में हम इसको पास्ट का यूज करते हैं, ठीक है। सर ये बोल क्यों रहे हो, अभी समझ में आएगा दोनों। पी जीरो रुपीस एटी, सबसे पहले के ई निकालो, के ई कितना आ गया हमारा ट्वेल्व पॉइंट एट सेवन, लिख लो पहले ट्वेल्व पॉइंट एट सेवन, फिर लिखो सपोज।
Growth rate changes to 8% per annum, calculate cost of. ये कहना कि यार अगर, अगर, अगर ग्रोथ रेट चेंज हो गया, 5% की जगह कितना हो गया 8%, तो के ई निकालिए। 8। कैसे निकाल रहे हो? अच्छा फॉर्मूला क्या है? सिक्स सिक्स और यहाँ क्या जाएगा 1.08 बस, और डिवाइड क्या हो जाएगा यहाँ 80 प्लस पॉइंट। ग्रोथ के बढ़ने से उतना ही केई बढ़ेगा ये नहीं होता, क्योंकि केई पे दो चीज़ों का इफेक्ट होता है, केई पे दो चीज़ों का इफेक्ट होता है, इसी वजह से। एक कैपिटल एप्रिसिएशन, मैंने बस ग्रोथ 5 की जगह कितना लग रख दिया 8। ठीक है सर, आंसर कितना आ गया 16.10। तो कोई दिक्कत है क्या? अब लिखो अगला एग्जाम। सर ये, अ, इतना सारा एग्जाम्पल बेटे, हाँ मुझे इसमें इसी में तो गलतियाँ करवाता है इंस्टीट्यूट। हम्म। हमको ऐसा लगता है कि हम सही करके आए, बाद में होश उड़ जाते हैं, तो इसलिए आपको समझना। डी वन सात रुपये, ग्रोथ रेट पाँच परसेंट, पी जीरो साठ रुपये, के ई क्वेश्चन मार्क, sixteen point six seven percent लिख लीजिए, sixteen point six seven percent. Suppose growth rate changes to आठ परसेंट, कैलकुलेट के ई।
ये डी वन है सात रुपए, इसमें क्या कितना परसेंट ग्रो होकर आया है कैसे पता?
आठ
ये ग्रोथ रेट कब का है, पास्ट का कि फ्यूचर का? पास्ट का क्या था नहीं मालूम हमको, तो पता ही नहीं कि पास्ट का क्या था। ठीक है, मैं कह रहा हूं कि ये जो ग्रोथ रेट, ये जो डी वन निकला है, ये किस रेट से ग्रो होकर नहीं, हमको नहीं मालूम, लेकिन हमको मालूम है उसके बाद ग्रोथ रेट क्या होने वाला है, पांच परसेंट। अगर डी वन दिया तो हाथ जोड़ के विनती, डी वन को चेंज मत करना। हाँ, हमने लगाए नहीं sir extra, D one change नहीं होगा। वाह, बस मैं यही चाहता हूं कि आप ज्यादा ना सोचो। सात divided by sixty plus point zero, ठीक है, nineteen point six seven percentage. तो बताओ ग्रोथ के चेंज होने से डी वन चेंज होगा कि नहीं? होगा। अगर डी जीरो दिया है, अगर डी जीरो दिया है तो होगा, पर अगर डी वन दिया है तो उसके साथ छेड़छाड़ मत करना, दिया है जो दिया है फाइनल। सर ये बात याद रखना, इसी में फंसाएगा इंस्टीट्यूट। ठीक है, अब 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 लिखना नहीं, लिखना नहीं, बस सुनना। अगर लिखा है डिविडेंड पैड तो क्या है ये, डी जीरो है कि D one? Paid, dividend paid, paid हो चुका है, पास्ट टेंस की बात है। डिविडेंड पैड मतलब डी जीरो। अगर लिखा एक्सपेक्टेड डिविडेंड डी वन, अगर लिखा current dividend per share, current dividend per share, per share, हाँ D zero. Dividend at the end of year बोलेगा तो वो डी वन होगा, पर इंस्टीट्यूट ऐसा लिख देता है कभी dividend per share, dividend per share, बस इतना भर लिखा। आधे से बच्चे पूरे इंडिया में, आधे से बच्चे इसलिए परेशान हैं कि वो डी जीरो है कि डी वन है। सीरियसली बता रहा हूँ, बहुत परेशान है सर, दिया क्या है डी जीरो, ऐसे शब्द साफ साफ दिया रहेगा डिविडेंड पैड तो हम समझ जाएंगे, लेकिन डिविडेंड पर शेयर दिया तो भैया क्या दिया है क्लियर तो कर। और इंस्टीट्यूट बहुत बहुत साफ सुथरा लिखता है, वो दोनों को लिख देता है, alternative one D one, alternative two D zero. तो सर हमको दोनों से करना है कि नहीं, आप कोई भी एक एजम्पशन ले सकते हो।
हाँ जी, लिखना पड़ेगा आपको। अब हद तो तब होती है जब ऐसा लिखता है डिविडेंड पेज, ये शब्द भी आएगा। पेज मतलब करेगा तो यार कैसे है, तो
पे यहाँ पे कर
डिविडेंड पेज लिखा है बस, और कुछ नहीं लिखा। दे रहा है मतलब इतना पहले भी दिया है, ऐसा बोल रहे हैं। कंटिन्यूअस टेंस में कैसे ले सकते हैं इसका मतलब यार एक जैसा डिविडेंड दे रहा, कोई ग्रोथ नहीं है, आप ऐसा बोल रहे हो। तो छोड़ो इंग्लिश की बात, जब क्वेश्चन आएगा तब देखेंगे हम लोग, जब क्वेश्चन आएगा तब देखेंगे, तब मैं पूछूँगा। तो भाई के निकालने का क्या फॉर्मूला था हमारा? के ई निकालने का था D one P zero plus G. ये जी भी निकालना जाता और जी निकालने के दो तरीके हैं। जी का मतलब ग्रोथ रेट, ग्रोथ रेट दो टाइप का होता है, एक होता है सस्टेनेबल ग्रोथ रेट और एक होता है कंपाउंडेड ग्रोथ रेट। तो तब यही पढ़ा दोगे क्या? हाँ जी, तो लिखोगे कैलकुलेशन ऑफ ग्रोथ रेट। और हद तो ये होती है कि पिछली बैच में बच्चे बोल रहे थे सर एग्जाम में हमको पता कैसे लगेगा कि के ई सी ए पी एम से निकालना है कि डिविडेंड ग्रोथ से। दो पढ़े हो मैम, कल एक पढ़ा था।
तो अगर
इंफॉर्मेशन देगा ना यार, इंफॉर्मेशन देखकर हम बता दें।
डिविडेंड देगा तो।
हाँ सिंपल तो है यार, क्या क्वेश्चन ही नहीं पूछना चाहिए था, गधे थे पिछली बैच के बच्चे। फर्स्ट तो दो टाइप का ग्रोथ रेट मुझे सिखाना है। एक लिखो compounded growth rate, compounded growth rate. D zero मान के चलो कि है छह रुपए, ठीक है। और ये हुआ एक साल, ये हुआ दो साल, ये हुआ तीन साल, ये हुआ चार साल और ये हुआ पाँच साल। और मान लो ग्रोथ रेट दस परसेंट है, चलो दस परसेंट मान लो, ग्रोथ रेट मान लो दस परसेंट है, लिखना नहीं है। एक साल बाद का डिविडेंड बता सकते हैं? छः रुपए क्या है आज का डिविडेंड, और ग्रोथ रेट मैंने कितना बोला? दस परसेंट, तो एक साल बाद का डिविडेंड सिक्स पॉइंट, दो साल बाद का डिविडेंड, पाँच साल बाद का डिविडेंड, रुको रुको सर, पाँच साल बाद का डिविडेंड बताओ, चलो जल्दी से, दस दस परसेंट बढ़ाना है हर साल। सर आप भी कर लो एक बार, कितने लोग कैसे गलत हो सकते। कब का डिविडेंड आया? Nine point six six three, ऐसा ले लेते। ये डिविडेंड कब का है? आज का। ये डिविडेंड कब का है? पाँच साल बाद का। कितना परसेंट ग्रोथ रेट है? टेन परसेंट। तो एग्जाम में क्या आता है? एग्जाम में ये आता है कि डी जीरो है रुपीज सिक्स और डी फाइव है rupees nine point six six three, तो बताओ ग्रोथ रेट कितना? आंसर दस परसेंट निकालो। अब वो कैसे निकालोगे वो आप जानो, एग्जाम में आया है और पिछले अटेम्प्ट में ये क्वेश्चन आया, एमसीक्यूज में नहीं बेटे, एक बड़ा सा क्वेश्चन आएगा उसमें एक छोटा सा ये वाला पॉइंट होगा। हाँ लिख कर करो ना, कैसे करो जरा मैं भी तो देखो। आंसर मैं बताऊं दस परसेंट आएगा, अब वो दस परसेंट निकालो आप कैसे आ गया। हाँ वही तो लगना है ना यार, डर्टी पावर वाला। ये कब का है? आज का। ये कब का है? पांच साल बाद का। तो सिक्स वन प्लस are या वन प्लस जी लिख दो। It means मैं कह रहा हूँ डी जीरो, डी जीरो तो मालूम है हमको कितना, six one plus G power five is equal to nine point six six three, तो जी इज इक्वल टू दस परसेंट। प्लीज सॉल्व कर लो, फिर बड़े क्वेश्चन में मैं करवाऊंगा ना, फिर बोलोगे सर कहाँ से आया। मतलब सर हमको बीच का डिविडेंड कुछ नहीं देखना है, कुछ नहीं देखना है आपको, सिर्फ यहाँ का देखना और लास्ट का देखना, ग्रोथ रेट निकल आ गया। हाँ तो टेन नहीं आया, टेन पॉइंट सिक्स सिक्स कुछ आ रहा है क्या?
आया था जीरो जीरो आया।
Eight two.
Nine point six six three divided by six, तो वन पॉइंट वन, ये तो one point six one zero five, ये तो हमारा दस परसेंट का फैक्टर ही आ गया, फ्यूचर वैल्यू फैक्टर दस ही आएगा, फिर तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो फ्यूचर वैल्यू फैक्टर है ना दस परसेंट के हिसाब से। इसके बाद क्या करते थे?
रूट बारह बार
एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह minus one divided by five plus one, एक दो तीन चार पाँच
divide by five plus one divide by five.
Into one by five कर दो। आया? नहीं आया। क्यों? डिवाइडेड बाय फाइव करो या into one by multiply one by five करो, एक ही बात है। रुक जाओ भाई, ठीक है। कंपाउंडेड ग्रोथ रेट का कोई फॉर्मूला नहीं है, यहाँ का डिविडेंड देगा, यहाँ का डिविडेंड देगा, यूज करके आप आंसर नहीं। दूसरा टाइप का कौन सा growth rate? Sustainable growth. Sustainable growth, और इसका फॉर सस्टेनेबल का मतलब क्या समझते हैं आप? क्या लगता है कि कौन ज़्यादा सक्सेस होता होगा ज़िंदगी में? जो अपनी मेहनत से कमाता है उसी को बिजनेस में लगाता है, फिर वही कमाता है वहीं से बिजनेस में लगाता है, या जो उधारी लेकर बिजनेस विजनेस खोल लिया और लगता है तो और उधारी लेता है, और कौन ज़्यादा सस्टेनेबल है? फर्स्ट वाला। तो यहाँ ये एजम्पशन लिया जाता है कि जो भी प्रोजेक्ट में पैसा लगाया जाएगा हम कहीं से डेट वेट से उधार नहीं लेंगे, सबकी सब पैसा कहाँ से, खुद जो कमाया है उसको यूज करेंगे। खैर वो मैं समझा दूँगा, नहीं तो फॉर्मूला तो रट्टा मारना है तो बी इन टू आर, बात खत्म होगी। लिखो एक बार बी इन टू आर, फिर मैं समझा रहा हूँ। तो फाइनल में ना बहुत दिक्कत होती है बच्चों को, बहुत दिक्कत होती है। बोलते सर ये बी इन टू आर क्या है? हे भगवान, मैं आप चलो पहले नाम लिख ले, नामकरण करें फिर समझेंगे। बी का मतलब होता है रिटेंशन रेशियो, और आर का मतलब होता है रिटर्न ऑन इक्विटी, आरओई बोल सकते हैं इसको। मान लो ईपीएस, अर्निंग पर शेयर, और सर कितना कमाया आपने, बीस रुपये, ठीक है। हम जितना कमाती है कंपनी क्या सारा की सारा डिविडेंड दे देती है? नहीं, जनरली नहीं, तो कुछ देती है dividend pay out ratio, dividend pay out ratio. और डिविडेंड पे आउट रेशियो मान लो चालीस परसेंट है। मेरे ख्याल से डिविडेंड पे आउट रेशियो आपको शब्द आएगा जब आप रेशियो करोगे, पर फिर भी ये तो कॉमन सेंस है। डिविडेंड पे आउट रेशियो का मतलब कितना होता, क्या होता है? अर्निंग का कितना डिविडेंड दे रहा है, चालीस परसेंट मतलब अमाउंट बोला, amount, amount dividend per share निकल सकता है आठ रुपए, बचा कितना रहा परसेंटेज में? कोई साठ परसेंट। साठ परसेंट को प्यार से क्या बोलते हैं? रिटेंशन रेशियो, रिटेंशन रेशियो। अच्छा सर, और इसी को बी बोला जाता है क्या? हाँ, बोलो कितना बचाया आपने? साठ परसेंट। अमाउंट में बताओगे कितना आ गया रिटर्न अर्निंग्स आपका? बारह। यहाँ तक ठीक है। अब यार ये जो बारह रुपया बचा है इसका करोगे क्या? और लगाएँगे प्रोजेक्ट में। और हमारा ये मानना है कि हम ये जो पैसा, ये पैसा है किसका है सर? ये इक्विटी का ही है, और इसको हम लगाते हैं तो हमारा मानना है कि हम दस परसेंट कमाते हैं। इसको मैं बोल रहा हूँ आर, रिटर्न ऑन इक्विटी। तो बताओ अगले साल कितना कमाएँगे? बीस तो कमा ही कमा रहे हैं, साथ में बारह रुपए पे भी तो दस कमाएँगे। बताओ कितना, कितना रुपया कमाओगे टोटल? ये आज का है, ये एक साल बाद का, बताओ कितना कमाओगे टोटल मिलाकर? ईपीएस कितना आएगा? ईपीएस बीस रुपया तो कमा ही रहे हो ना यार, और जो बारह है, बारह लगा तो लगा, बारह वापस नहीं मिलेगा। बारह पे कितना कमा रहे हो?
पॉइंट टू कमा।
बीस रुपया कमा रहे हो, बारह रुपए को क्या? हाँ यही तो मैं सुनना चाहता था। आप बारह जो है उसको भी ला रहे हो, मैं कह रहा हूँ प्रोजेक्ट में पैसा लगा तो लगा, भूल जाओ उसको, उस पे जो कमाई हो रही है ना उसकी बात करो। कितना कैसे निकला भाई? ट्वेंटी पर बारह पे दस परसेंट, तो कितना? Twenty one point two. और हमारा डिविडेंड पे आउट रेशियो तो वही रहेगा चालीस परसेंट। बता सकते हो कितना डिविडेंड आएगा अगले साल?
Eight point four eight. ठीक है, अब सुनना बात को। पहले डिविडेंड कितना था, अभी कितना हो गया? बोलो, ग्रो हुआ कितने परसेंटेज से? परसेंटेज तो आता है आपको। Eight point four eight minus eight divided by eight कितना? सिक्सटी परसेंट,
छह परसेंट
छः percent, point four eight divided by eight into hundred कितना परसेंट? छः परसेंट। छः परसेंट का नाम बोलो, ग्रोथ रेट। सुनो सुनो, क्या इसमें बाहर का पैसा यूज किया है? इसको बोलते हैं सस्टेनेबल ग्रोथ। हालाँकि इसका फॉर्मूला, फॉर्मूला है B into R. I C A I कहता है ये तामझाम मत करो, बिल्कुल सिंपल है। बी का मतलब क्या है? रिटेंशन रेशियो। आर का मतलब है रिटर्न ऑन इक्विटी। तो भाई जो बचा रहा है उसको दस परसेंट पे लगा रहे हो ना यार, तो सीधा लगाओ point six into point one, point zero six, मतलब छह परसेंट। तो सर ये काम आएगा कि ये काम नहीं आएगा? क्या काम आएगा? बी इंटू आर। तो लिख लो ग्रोथ रेट। सर ये लिख लेंगे कि लिख लो भाई, लिखोगे काम आएगा। ये आज का है, ये एक साल बाद। बस एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, अगर कोई कंपनी है जो जितना कमाती है वो पूरा की पूरा डिविडेंड बांट देती है, जितना कमाती है पूरा की डिविडेंड कितना है? बीस, पूरा की पूरा बीस रुपया बांट दिया, ग्रोथ रेट क्या आएगा? सस्टेनेबल। आराम से सोचो, जितना कमाया सबकी सब डिविडेंड बांट देते, उनकी पॉलिसी है, जो कमाते पूरा डिविडेंड बांटते हैं। तो बता सकते हो कि ग्रोथ रेट क्या आएगा?
नहीं आएगा। कुछ बचाया क्या? बचाया नहीं तो ग्रोथ कहाँ से होगा? क्योंकि सस्टेनेबल ग्रोथ रेट का पहला रूल से जो बचेगा उसको इन्वेस्ट करोगे। तो एक चीज याद रखना, अगर जितना कमा रहे हो सबकी सब डिविडेंड दे रहे हो तो फॉर्मूला क्या बनेगा? जरा मैं भी तो देखूं फॉर्मूला बन सकता है क्या? हाँ, केई का फॉर्मूला क्या बनेगा जरा चल के, ये क्या आएगा? डी जीरो। अच्छा डी जीरो बोलो, डी वन बोलो, डी टू बोलो, डी थ्री बोलो, कोई फर्क पड़ेगा? सेम ही तो आएगा, ग्रोथ है ही नहीं है ना भाई। ठीक है, डी डी चलेगा, डी। और नीचे अच्छा डी बोलो कि ई बोलो? ईपीएस बोल सकता हूँ क्या? हाँ, क्या फर्क पड़ा? अब थोड़ा गहराई से सोचो ना, बाद में फिर इल्जाम लगाओगे कि नहीं सर आपने ईपीएस कैसे लगा दिया। भाई अगर मैं कह रहा हूं आप पूरा की पूरा डिविडेंड दे रहे हो तो फिर यहाँ ईपीएस लिखने में भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ क्या जाएगा? ईपीएस। यहाँ क्या आएगा? पी जीरो। इधर कुछ आएगा क्या? नहीं आएगा। पर ये कब चलेगा? जब ग्रोथ रेट नहीं है, पूरा जो कमाते हैं उसको डिविडेंड देते हैं। ओके ठीक है सर, तो मेरे ख्याल से एक दो क्वेश्चन बनाते हैं बुक से, थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा, फिर आगे चलेंगे। पर कॉन्फिडेंस सीधा तोड़ना नहीं चाहता आपका, तो पहले थोड़ा सिंपल क्वेश्चन देख लेता हूँ जो आपके लायक हो। चलो पहले क्वेश्चन नंबर एट से शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, एक आध क्वेश्चन तो बनाएंगे, पूरा की पूरा होमवर्क नहीं दे दूंगा। क्वेश्चन नंबर एट से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Yes, current company current price कितना है? साठ। करंट प्राइस को हम प्यार से क्या बोलते हैं? P zero. Dividend per share दिया है चार, मतलब ये क्या है? डी जीरो। कैसे पता लग रहा? नहीं यार मैं ऐसा पढ़ा हूँ, current price of share and current dividend, इसे करंट शायद दोनों के लिए लिखा हो सकता है, तो इसलिए इसको क्या ले रहा हूं मैं? D zero. कैपिटलाइजेशन रेट को क्या बोलते हैं? केई, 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 केई। ग्रोथ इसको बोलेंगे तो ग्रोथ ही तो मांग रहा है। बताओ ग्रोथ रेट क्या होगा? आंसर निकालो तो मजा आएगा। आंसर फाइव परसेंट, थोड़ा तो अंतर है। नहीं मैं तो करने ही वाला नहीं हूं, आप ही करने वाले हैं।
एक मुहावरा था नाच ऐसा कुछ। मैं तो
बोले
मैं इनकम्प्लीट रखना चाहता था सेंटेंस। आ गया? पाँच परसेंट। पाँच। सभी बच्चों का आ गया? नहीं आया? चलो करें क्या? आप के ही वाला फॉर्मूला लगाते हो क्या? मतलब पी जीरो वाला, वो एलसीएम एलसीएम मन में आ जाता अगर मैं के वाला लगाता हूँ तो दिक्कत। P zero is equal to D one divided by K E minus G.
Zero five
Point zero five ना? ठीक है, बस गलती आपकी नहीं, गलती मेरी है, मुझको बताना चाहिए था ये कैपिटलाइजेशन रेट को के ही बोलते हैं, पर जैसे ही बताने वाला था तो हार्दिक ने कहा सर ग्रोथ।
और आपने वहाँ लिखा भी तो के ही।
अच्छा
मैं बोल दिया था ग्रोथ है तो बोले के ही है।
हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन भी करते हैं, अच्छा क्वेश्चन दिख रहा। अच्छा क्वेश्चन नंबर नाइन में एक दिक्कत है, रुक जाओ रुक जाओ, चलो उसको कॉन्सेप्ट समझाना नहीं चाहता मैं अभी, क्या एक दो क्वेश्चन फ्लो बन जाए। चलो ये वाला करके क्वेश्चन नंबर बीटा दिया है, expected rate of return on market portfolio, मतलब मार्केट का रिटर्न दिया है पंद्रह परसेंट और रिस्क फ्री रेट कितना दिया है छः परसेंट। उसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेना, इतना तो आप समझदार हो। बीटा को मत करना परसेंटेज में, बीटा परसेंटेज में नहीं होता। तो आपको क्या निकालना, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है या फिर के ही निकालना, आप जैसा के ही निकाल कर बताओ। आर एफ मालूम है, आर एम मालूम है, बीटा मालूम है, आर एम मालूम है, बीटा मालूम है, और के ही निकालने का एक फॉर्मूला हुआ करता था, R F plus beta R M minus R F.
तो sir R F R F R F R F R F है छः, टेन पॉइंट फाइव। अब बच्चों का कहना है सर यार अपने घर की बात है, आप जब डिविडेंड ग्रोथ लगाते हो तो इधर पॉइंट करके लिखते हो, और जब सी ए पी एम लगाते हो सीधा छः लिख देते हो। ऐसा कोई डाउट तो नहीं है ना? पॉइंट फाइव आर एम कितना है, माइनस छः, आंसर कितना आ गया टेन पॉइंट फाइव। अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ। और एक सिक्योरिटी है जिसका के ही दिया है और बाकी सारी चीजें यही रहेगी, बीटा निकाल कर बता दो। के ही दिया है, आर एफ मालूम है, R M minus R F मालूम है, बीटा निकाल कर बता दो। वन पॉइंट थ्री थ्री, ये पॉइंट है ना, बिना बुक के क्वेश्चन करोगे तो फंसोगे। अच्छा, वन पॉइंट थ्री थ्री हो गया। आओ सर आप देखना। एक टाइम रख लेते हैं, दो मिनट का टाइम देंगे एक क्वेश्चन को, जो भी पहला आंसर दे दिया उसको क्लास से बाहर, दो मिनट के बाद ही आंसर देना है आपको, ठीक है? इस तरह से रखेंगे तब मजा आएगा। ये वाला क्वेश्चन कट कर दीजिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन। मैंने यहाँ सीए फाइनल का डाल दिया था, हाँ ये नहीं संभाल ही नहीं पाओगे, ठीक है, सीए फाइनल का डाला था, कट कर दो बुक से, कट कर दो, नहीं है आप लोगों को। सबसे ज़्यादा खुशी उसी में मिलती है कट करने में। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन कट कर दिया आप लोगों ने। इस क्वेश्चन का आंसर चाहिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अब मैं कुछ नहीं बता रहा हूँ, मुझे क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर चाहिए। इसके बाद होमवर्क देना स्टार्ट करूँगा। दस हज़ार टेन परसेंट डिबेंचर्स है, सौ रुपये का एक है, प्रीमियम कितना है दस परसेंट, मतलब कितने में इश्यू हो रहा एक सौ दस, और एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह को, और मैच्योरिटी एक अप्रैल दो हज़ार बाईस, मतलब कितना साल, पाँच सौ सत्रह और पाँच बाईस, ठीक है। और डिबेंचर जो है वो रिडीम्ड होगा मैच्योरिटी पे, कुछ बोला नहीं है तो ये फेस वैल्यू पर रिडीम्ड होगा, मतलब कितने में? सौ। टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट, केडी निकालना, बड़ा वाला फॉर्मूला लगेगा कि छोटा वाला? बड़ा वाला केडी में, क्योंकि आप लोग समझदार हो, आप लास्ट बैच के बच्चे ना पीछे पेज पलटना स्टार्ट कर देते थे, आप लोग समझदार हो। Four point two eight percent आ गया? नहीं है। I one minus tax plus R V minus N P divided by N, R V plus N P divided by two आ गया।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन होमवर्क है आपके लिए। Question number fourteen homework. Question number fifteen ये भी आपके लिए होमवर्क है। Fourteen homework, fifteen homework. Question number sixteen ये भी होमवर्क है। ठीक, सुनो, दो मिनट का है, अब उसको होमवर्क की लिस्ट में इतनी बड़ी सी लिस्ट ताकि लोग डर जाए, ठीक है, इतना बड़ा लिस्ट ये एक मिनट में हो जाएगा। इसका आंसर चाहिए मुझे। प्रेफरेंस शेयर है कितने का एक है? सौ का। डिविडेंड कितना है? बारह। कुछ रिडेम्पशन को तो दिया नहीं है। फ्लोटेशन कॉस्ट मतलब शेयर जब इश्यू करते हैं ना उस पर खर्चा कटता है, जस्ट लाइक प्रोसेसिंग फीस। तो सौ रुपए का प्रेफरेंस शेयर सौ रुपए नहीं मिलेगा जेब में, तीन परसेंट कट के मिलेगा, तो कितना मिलेगा?
Ninety seven
ninety seven. कितना है? बारह divided by ninety seven, answer that's it, खत्म।
divide by
ठीक है, सिंपल सिंपल है बेटे। इसका आंसर ट्वेल्व पॉइंट थ्री सेवन तो पक्का नहीं होगा, गलती से छपा होगा यहाँ, समझ रहे हो ना? क्वेश्चन नंबर एटीन का आंसर बोलो। क्वेश्चन नंबर एटीन का पैड शब्द लिखा है, है ना, तो डी जीरो हो गया, डी दिया हुआ है और के ही मांग रहा है और मार्केट प्राइस दिया फिफ्टी फाइव, आंसर आ जाएगा बारह परसेंट ना, तो नहीं बन बारह परसेंट सही, बारह परसेंट सही। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी होमवर्क। हाँ अभी नहीं, अब, अब वापस जा रहा हूँ, अभी ये नहीं पढ़ाया हो ना। ये वाला क्वेश्चन आपके मॉड्यूल का क्वेश्चन है, क्या आप इस क्वेश्चन को कर पाओ? पढ़ लो।
पाँच साल पहले सोना लिमिटेड ने इश्यू किया था बारह परसेंट ई रिडीम, ई रिडीमेबल मतलब क्या छोटा वाला फॉर्मूला? यस। कितने में इश्यू किया था? 103। कब किया था? आज नहीं, पाँच साल पहले, पाँच साल। तीन रुपए प्रीमियम टू तेयर पार में। बताओ कितना प्यारा क्वेश्चन है। बोले देखो 103 ऐसे आया, तीन सौ रुपए प्लस तीन रुपए, ठीक है। करंट मार्केट प्राइस, आज का मार्केट प्राइस है 94, पाँच साल पहले से हमको मतलब नहीं, आज का प्राइस है 94। और कंपनी टैक्स का रेट कितना देती है? 35%। What is the KD current? आ गया। पहला छोटा वाला फॉर्मूला कि बड़ा वाला? पेज पलटाओ, देखो क्या फॉर्मूला है।
I one minus T upon
I one minus tax divided by net proceed. I one minus tax divided by net proceeds. I कितना है भाई? इंटरेस्ट बारह और one minus point three five. अब करंट कॉस्ट ऑफ डेट देख रहे हो, सबसे बड़ी समस्या प्राइस कौन सा ले, 103 रुपया ले कि 94 ले? भाई करंट मार्केट प्राइस लेना आपको 94 इंटू हंड्रेड कितना आ गया? Seven point eight point three zero percent. लिखोगे अब। और एक चीज, concept of price earning, concept of price earning. Sir वैसे तो एक बात बताइए, मैं के निकालने का कितना मेथड पढ़ाया हूँ मैंने?
दो।
वैसे तो तीन है, पढ़ा पढ़ाया कितना है?
सर दो।
दो। तीसरा मैंने बोला था किसी काम का नहीं है, पर वो यहाँ समझा दूँ, ठीक है। सबसे पहले प्राइस अर्निंग रेशियो की बात करें, प्राइस अर्निंग रेशियो क्या है?
दो कंपनी है ए लिमिटेड और बी लिमिटेड। एमपीएस का मतलब क्या होता है? मार्केट प्राइस पर शेयर। क्या हमें रिलायंस के शेयर का अभी अभी मार्केट प्राइस पता लग सकता है? अभी? हाँ, सीधा ज-, सर्च मार साढ़े तीन, नहीं अब हमें चाहिए, चाहिए नहीं, चाहिए नहीं, अभी अभी पता लगाया जा सकता है। और सर इसका प्राइस कितना है? पाँच सौ रुपये। और बी लिमिटेड का भी प्राइस लगाया, पता लगाया तो कितना आ गया? पाँच सौ रुपये। दोनों एक बराबर है, ठीक है सर। अब यार इस कंपनी का हमने ईपीएस भी पता करवाया। ईपीएस कैसे पता लगेगा? Earning per share. Sir last March में जो पीएनएल अकाउंट बना होगा उससे पता लग जाएगा। और इसका ईपीएस है सौ रुपए और इसका ईपीएस है मान लो पचास रुपए। तो इसकी अर्निंग से आज इसका प्राइस कितने गुना ज्यादा है? टाइम्स पांच गुना ज्यादा। जितना कमाते हैं सर उससे पांच गुना ज्यादा मार्केट प्राइस चल रहा है। इसको क्या मैं बोल रहा हूँ? फाइव टाइम्स प्राइस अर्निंग। इसका रेशियो का क्या नाम है? Price earning ratio. Price earning ratio क्या कहता है कि सर अर्निंग से मार्केट प्राइस कितना टाइम्स चल रहा है। इसका बोलो टेन टाइम्स। फॉर्मूला क्या हुआ प्राइस अर्निंग रेशियो का? प्राइस अर्निंग रेशियो, प्राइस ऊपर अर्निंग नीचे। तो अगर मैं कहूँ फॉर्मूला क्या है प्राइस अर्निंग रेशियो का? MPS this is price earning ratio. कौन सी कंपनी के शेयर खरीदना पसंद करोगे? सोच लो, सोच लो, सोच लो, सोच लो। ये कितने का शेयर बिक रहा है? पाँच सौ। कितना कमा कर दे रही है? ये कितने का बिक रहा है? कितना कमा कर दे रही है? कौन सी कंपनी का शेयर खरीदना पसंद करोगे? जिसका प्राइस अर्निंग रेशियो कम है कि जिसका प्राइस अर्निंग रेशियो ज्यादा है? मैं प्राइस अर्निंग रेशियो का अभी अभी मैं फिर से मीनिंग बता दूं। जितना कमा कर देता है उससे दस गुना पांच गुना ज्यादा मार्केट प्राइस है, और ये जितना कमा कर देता है उससे दस गुना ज्यादा मार्केट प्राइस है। तो जिसका टेन टाइम्स है, क्योंकि आप भी सब सारी दुनिया समझदार है। यहाँ कितना लगाएंगे? पांच सौ। कितना मिलेगा? सौ। यहाँ कितना लगाएंगे?
अरे यार।
सुनो, यहाँ कितना लगाओगे? फाइव हंड्रेड। कितना मिलेगा? सौ। तो पांच सौ लगाकर सौ मिल रहा है, यहाँ पांच सौ लगाकर पचास मिल रहा है, तो फिर यहाँ क्यों लगाए? यहाँ ना लगाए, पांच सौ लगा के पचास मिलेगा, ऐसा बोलना चाहते हो? हम्म।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो उस प्राइस और ये सिर्फ
कमा आप रहे हो, ठीक है, आपके लिए कमाया जा रहा है। आपको शेयर खरीदना है, ये दो शेयर हैं, ये भी 500 का, ये भी 500 का। इसको खरीदो, 500 लगाओ, कितना दूंगा मैं आपको? 100। ये खरीदो, 500 लगाओ, कितना दूंगा? 50। क्या चाहते? नहीं, मैं अभी रेशियो पे नहीं आ रहा हूँ, अभी पहले मैं कॉमन सेंस यूज कर रहा है फिर। हे भगवान, कैसे सीए बनोगे फिर तो, क्लाइंट गुमराह। सुनो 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 सुनो, वैसे आम आदमी की तरह देखो, 500 लगा के 100 मिलेगा और 500 लगा के 50 मिलेगा, तो हमको 500 लगा के 100 लेना ज़्यादा अच्छा है। इट मीन्स ऐसा शेयर खरीदना चाहिए जिसका प्राइस अर्निंग रेशियो कम हो। ऐसे बहुत सारे लोग बोलेंगे भी, लेकिन सच्चाई ये है, सुनना ध्यान से, प्राइस अर्निंग रेशियो का हिंदी मीनिंग होता है इज्जत। ये कितना कमा के दे रहा है? ये कमा कर कितना? 100। तो भी पब्लिक इसका शेयर कितने में खरीद रही है? 500। ये कितना कमा के दे रहा? 50। तो भी पब्लिक कितने में? क्या पब्लिक पागल है? नहीं है। इट मीन्स यार आपको दिख रहा है तो पब्लिक को भी तो दिख रहा होगा ना कि यार ये 100 कमा कर दे रहा है, ये 50, किसकी इज्जत ज्यादा दिख रही है आपको? भी इसकी ज्यादा इज्जत है मार्केट में, क्योंकि सिर्फ आप अर्निंग को फोकस कर रहे हो, अर्निंग के अलावा भी बहुत कुछ होता है। ठीक है, सिर्फ अर्निंग पे आपने कभी वेल्थ मैक्सिमाइजेशन और प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन और ये जमाने भर का सुना है क्या? हाँ
मैं ऐसा भी
हाँ
शेयर्स अब का होल्ड करके तो उसमें भी अगर
हाँ, सिंपल सी बात है, डिमांड किस कम, किसके शेयर्स की ज्यादा दिखाई दे रही? इसी के, क्योंकि कम पैसे लगा के मतलब हमको कम भले ही मिल रहा है पर और कुछ होता होगा ना। प्राइस अर्निंग रेशियो बहुत बड़े, हमारे लिए काम की बात इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे लिए सिंपल सा फॉर्मूला आता है। हाँ तो मैंने कहाँ मना किया, आप सही बोल रहे थे। मैंने तो आपको सिंपल सा फॉर्मूला आता है, वो फॉर्मूला ऐसा है, सुनना ध्यान से। आईसीएआई आपके साथ जबरदस्त टाइम पास करेगा और टाइम पास सुनना ध्यान से। अगर मैं आपको ईपीएस दे दूं, अगर मैं आपको प्राइस अर्निंग रेशियो दे दूं, तो क्या आप एमपीएस निकाल सकते हैं? तो एमपीएस निकालने का फॉर्मूला ईपीएस इंटू प्राइस, लिख लो लिख लो लिख लो सर, ये पूरा लिखे कि लिखो, पूरा लिखो। दो फॉर्मूले काम आएंगे, एक प्राइस अर्निंग रेशियो का और उसी से मैंने एक एमपीएस निकालने का फॉर्मूला बताया। MPS is equal to EPS into price earning.
ठीक है, एमपीएस को और क्या बोलते हैं? P zero. भगवान, एमपीएस को और बोलते हैं पी जीरो। पी जीरो या एमपीएस एक ही बात। पता लगा एमपीएस अलग है और पी जीरो अलग है तो खेल खत्म हो जाएगा। ओके, लिख लिया है ना? अच्छा लिख लो, क्योंकि एक क्वेश्चन करवाना है, उसके बाद ब्रेक लेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर नाइन, ये सीए फाइनल में भी है सेम क्वेश्चन आपको। क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़े एक बार। The share of Tension Free Economy Limited is currently quoted at a price earning ratio 7.5 times. मतलब क्या कहना चाहता कि इसका जो प्राइस होगा ना मार्केट में 7.5, मतलब ईपीएस से 7.5 टाइम्स, तो ईपीएस तो देगा। The return earning per share being 37.5% is rupees 3 per share. ये क्या चीज है बेटे? ये ये पढ़ लिया ना तो मजा आ जाएगा बिल्कुल। इसको अगर इससे समझो, रिटर्न अर्निंग जो है, रिटर्न अर्निंग जो बचाते हैं, मतलब जितना कमाते हैं उसमें से जो बचाते हैं 37.5%, जो कि है 3 रुपए। सोचो सोचो सोचो, कुछ होगा कुछ होगा। सर हम जो बचाते हैं, कितना रुपया बचाया? 3 रुपए, जो कि है परसेंटेज में 37.5%। तो ईपीएस निकल सकता है इससे
फाइव।
5। हाँ मैं रुका हूँ। सबसे पहले बताओ रिटर्न अर्निंग कितना है परसेंटेज में? 37.5%, ठीक है, ओके सर। और रिटर्न अर्निंग बताइए रुपीस में कितना है, तो क्या ईपीएस निकल जाएगा? यस सर, जो 3 रुपए है ना वो कितना परसेंट है? 37.5%। डिविडेंड निकाल रहा हूँ मैं, अर्निंग निकाल रहा हूँ। 8। तो सर देखा जाए तो 8 रुपया हमने कमाया, 8 रुपए में से 3 रुपए बचाया, तो डिविडेंड कितना दिया? 5 रुपए। ठीक, यहाँ तक लिख लो पहले।
पाँच रुपये डिविडेंड। मांग क्या रहा है पॉइंट नंबर वन में? के और क्या दे दिया हमको? जी दे दिया है। तो चलो के ई निकालने में तो हम एक्सपर्ट हैं। और क्या सी ए पी एम वाला फॉर्मूला लगेगा आपको लगता है? आर एफ प्लस बीटा? नहीं, तो कोई भी बता देगा। पहले निकाल रहे हैं हम लोग के ई, और के ई का फॉर्मूला है D one D zero plus G. मैं आपकी आधी हेल्प कर सकता हूँ, मैं जी बता सकता हूँ, आधा जुगाड़ लगाओ बस। ये दोनों बताया ना, ऊपर नीचे का खेल खत्म, फिर आ जाएगा आंसर। डी जीरो आ रहा है, हाँ सही है। इतने स्पीड से निकला कैसे आंसर में ये देख सिक्सटी, पर ये सिक्सटी कैसे आया भाई? अच्छा, EPS into price earning ratio, EPS into price earning ratio. कहीं लिख लेना साठ कैसे आया, नहीं तो ढूंढते रह जाओगे रिवीजन के समय। डी वन है, कैसे पता लगा आपको? आंसर देख के ना, तो फिर डी पता कैसे लग रहा है कि डी जीरो की डी वन? ऐसे नहीं, एज्यूम जो गिवन डिविडेंड जो है वो डी वन है, लिख देना इसको। सर हम डी जीरो भी एज्यूम कर सकते कि कर सकते, कोई दिक्कत नहीं, पर क्यों टेंशन ले। हाँ अलग आंसर तो आएगा, अलग आंसर आना ही है। डी वन लिए तो कितना आ रहा है? डी वन लेने से, और इसको डी जीरो ले रहे हैं तो, तो डी जीरो ही ले लेते हैं।
ट्वेंटी पॉइंट
वन लेने से।
दोनों ही सही है, ऐसा कुछ नहीं, पर कम से कम डी सही आंसर कैलकुलेशन सही करना।
डी वन
तो बोलो डी वन कितना? फाइव।
करेंगे।
Twenty
D one को लेना है।
five by sixty plus point one two. पहला हो गया,
पागल हो गया है।
चलो कोई बात नहीं, पहला हो गया, पॉइंट नंबर वन हो चुका है हमारा। Point number two,
P zero ले रहे हैं तो twenty one
point number two, अगर ग्रोथ रेट कितना हो जाता है थर्टीन परसेंट, मतलब सर यहाँ हमको थर्टीन रखना है, यस, और हमें निकालना है मार्केट प्राइस, मतलब हमको निकालना है पी जीरो, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब कॉस्ट ऑफ इक्विटी कितना रहना है twenty point three eight, three eight नहीं थ्री थ्री, इसका मतलब के ई रखना है twenty point three three, growth रखना पॉइंट वन थ्री और डी वन तो एज इट इज रखना पड़ेगा सिक्सटी एट पॉइंट टू वन। ठीक है, ठीक है, सही है। अब उन्होंने क्या किया, बोले यार के ई चेंज कर देते अठारह और ग्रोथ भी चेंज कर देते हैं और डिविडेंड तो वही रहेगा, और हमें क्या निकालना है प्राइस फिर से, तो यहाँ क्या जाएगा five divided by point one two minus point one five, हाँ point one eight minus point one five, D one वही रहेगा, पी जीरो निकल one sixty six six seven.
one one six six point seven.
Question अच्छा आना चाहिए कम, one sixty six point six seven नहीं आया ना, आ गया क्या?
आप आप डी जीरो भी एज्यूम करोगे, डी जीरो एज्यूम करोगे तो मेहनत ज़्यादा हो जाएगी बस। हम्म दोनों दे रखा है इंस्टीट्यूट, आंसर तो अलग अलग आएगा, आंसर तो सब में अलग अलग है। हाँ
और हमारे तो फिर एग्जाम
हाँ ठीक है। ये देखो, ये जो ये क्वेश्चन है, ये वाला cost of capital, growth rate, growth rate same he question है। इंस्टीट्यूट ऐसे अल्टरनेटिव सॉल्यूशन देते हैं, जैसे ये वाला क्वेश्चन है टेंशन फ्री इकोनॉमी वाला, तो इंस्टीट्यूट ऐसे भी देता है और अल्टरनेटिव आंसर भी देता है, इसमें नहीं दिया, इस तरह से अल्टरनेटिव सॉल्यूशन देता है। तो आप डी वन लेके भी कर सकते हैं, डी जीरो लेकर भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ख़त्म करें, ओके ब्रेक। तो के निकालने का हमारा दो मेथड हुआ, सी ए पी एम और dividend growth. C A P M का फॉर्मूला पता है, R F plus R M minus R F beta. और डिविडेंड ग्रोथ का बेसिकली फॉर्मूला है D one divided by P zero plus G. ज़्यादातर यही वाला आता है, D one divided by P zero plus G. तो दो तो करवा दिया और एक वो थर्ड भी लिख लेते हैं, बात खत्म कर लेंगे। ठीक है, थर्ड जिसका यूज ना के बराबर है, उसकी वजह मैं बताऊंगा ऐसा क्यों। और सर नाम है अर्निंग प्राइस मॉडल, तो नो ग्रोथ मॉडल भी बोलते हैं, नो ग्रोथ मॉडल। और सर इसका फॉर्मूला है P zero is equal to, अगर ग्रोथ नहीं है तो अर्निंग और डिविडेंड क्या दोनों एक बराबर होगा? हाँ ना यार, ग्रोथ नहीं है जितना। तो अगर मैं यहाँ डी वन भी लिखूं या ईपीएस भी लिखूं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। सॉरी पी जीरो नहीं, हम क्या निकाल रहे हैं, और नीचे क्या लिखना चाहिए, पी जीरो। पी जीरो की जगह एम पी एस भी लिख सकते हो, आपका दिल कर रहा है तो। पर ठीक है ना सर, पी जीरो चल। और ग्रोथ आएगा कि नहीं आएगा? नहीं आएगा। इसी का नाम क्या है? Earning price model, earning price model. ठीक है। अच्छा सर, इसलिए इसका यूज नहीं है।
एक एग्जांपल लिख देता हूँ, एग्जाम्पल ईपीएस रुपीज फाइव, और क्या दे दूं मैं आपको, पी जीरो, तो के निकाल सकते हो, price earning ratio eight times के ई क्वेश्चन मार्क ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। कैसे निकाल रहे हो? मतलब के ई इज इक्वल टू ईपीएस, ईपीएस कितना है पाँच, और यहाँ कितना जाएगा five into eight into hundred कर दोगे तो आंसर कितना आ गया हमारा, ठीक है। एक एग्जांपल और लास्ट, price earning ratio seven times के ई क्वेश्चन मार्क, क्या चाहिए और ईपीएस। चलो इतने में निकालो। अच्छा ईपीएस तो लगेगा उसके बिना कैसे, है ना? हाँ मैं तो भूल गया था, ये पास तो लगेगा, ये कट भी सकता है वैसे काटना हो तो। देख लो आप, आप कैसे
Fourteen point two
fourteen point two eight percent. अगर मैं इसको काट भी देता वन बाई एट करता तो आंसर कितना है, इतना ही आता ना यार। वन बाई एट करता तो ये फॉर्मूला बन गया ना के ई का, one divided by P ratio. वाह मजा आ गया सर। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एक फॉर्मूला निकल के आया के ई का, one divided by P ratio, price earning ratio. Sir कहीं काम आएगा कि हाँ, और कहाँ काम आएगा ये, एक चैप्टर आएगा डिविडेंड, ये समझ लो आधा डिविडेंड मैंने करवा दिया, but more study more confusion.
अब क्योंकि ये ज़्यादा नॉलेज आ गया आपको, तो आपका दिमाग भी खूब चलेगा। ये भगवान कॉस्ट ऑफ इक्विटी मांग और प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है, वाह, तो one divided by P ratio, ऐसा तो नहीं कर रहे हो ना, मत कर देना गलती से। वो जो पढ़वा रहा था वो अलग है, ये जो करवाया ये अलग है, मिक्स मत कर देना, पता लगा। यहाँ बोल रहा ग्रोथ रेट है, उस हिसाब से काम करना है, और वहाँ नो ग्रोथ वाला फॉर्मूला था। ओके, तो फाइनली हमारा काम खत्म हुआ। क्या हमने क्या पढ़ा? स्पेसिफिक कॉस्ट, उसमें एक तो हमने केडी निकालना सीखा और दूसरा केपी निकालना और क्या केई निकालना। अब क्या बचा है? के आर निकालना, कॉस्ट ऑफ रिटर्न। पर थोड़ा सा रुक के सबसे पहले डब्ल्यू एस सी सी सीख ले। लिखोगे मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ से दस नंबर का क्वेश्चन आएगा। लिखोगे अगला टॉपिक जिसका नाम है डब्ल्यू एस सी सी, या इसको बोलते हैं overall cost of cost of, और इसी के लिए हमने सब कुछ पढ़ा है। अब एक तो यह है कि मैं फॉर्मूला लिखवा दूं जो आपके कुछ समझ में नहीं आना है, या तो एग्जाम्पल से एग्जाम्पल लिखता हूँ, उससे फॉर्मूला डिराइव करते हैं। लिखोगे एग्जाम्पल, हम लोगों को पैसों की ज़रूरत है तो हम पैसे कहाँ कहाँ से ले सकते हैं, इसको बोला जाता है कैपिटल स्ट्रक्चर। और हमने डिसाइड किया कि कुछ पैसे हम कहाँ से लेंगे, इक्विटी से। और सर कितना रुपए लोगे आप इक्विटी से? डिसाइड हुआ कि पाँच लाख रुपए का अरेंजमेंट हम इक्विटी से कर लेंगे। और सर इनको जो देना है हर साल उसको बोलते हैं केई, और केई दिया हुआ है पंद्रह परसेंट, ठीक है, लॉटरी लगी। और सर कुछ पैसे कहाँ से उठाएंगे? डेट या डिबेंचर, और डिबेंचर से हम लेंगे चार लाख रुपए, इसको बोलते हैं केडी। बोलो जो भी दिल कर रहा है बोल दो। एक बात कसम खा लो, केई हमेशा ज्यादा होगा किससे? केडी से। पाँच परसेंट मतलब इतना भी कम नहीं होगा, ठीक है, दस परसेंट।
और एक और कुछ पैसे हमने कहाँ से लिए? प्रेफरेंशियल कैपिटल से। और सर पाँच चार नौ तीन लाख रुपए यहाँ से लिए। और सर केपी कितना? केपी थोड़ा सा ज़्यादा लेते हैं, बारह परसेंट। तो टोटल मिलाकर आपने कितने रुपए की व्यवस्था किया? पाँच और चार नौ और तीन बारह लाख। अब मुझे इतना बता दो कि इस बारह लाख रुपए पे टोटल मेरे जेब से कितना जाने वाला है, और परसेंटेज में भी बता दोगे तो मजा आएगा। टोटल बारह लाख पे कितना जाने वाला? पांच लाख पे पंद्रह परसेंट, चार लाख पे दस परसेंट, तीन लाख पे बारह परसेंट, टोटल बारह लाख पे कितना जाएगा? ट्वेल्व पॉइंट फाइव एट। हाँ, अब रुपीज में, रुपीज में नहीं, हमें परसेंटेज में चाहिए। ट्वेल्व पॉइंट फाइव एट परसेंट, इसी का नाम मालूम है क्या? डब्ल्यू एस सी सी। खत्म, चैप्टर खत्म, बस चैप्टर खत्म है, यही है। बस दुख की बात यह है कि वो आपको ये देगा नहीं, कोई दिक्कत की बात नहीं, हम निकालेंगे। ट्वेल्व पॉइंट फाइव एट आ गया। अब सर इसका प्रेजेंटेशन कैसे करें, डिपेंड करता कितने नंबर का क्वेश्चन है। अगर दस नंबर का क्वेश्चन ऐसे करोगे नंबर मिलेगा क्या? नहीं। तो चलो थोड़ा अच्छे से करते, टेबल बना के यहाँ लिख लो, calculate W S C, calculate W S C, capital structure amount weight first weight, कितने कॉलम लगेंगे? सर पांच कॉलम। हम क्या निकालने जा रहे हैं? हम निकालने जा रहे हैं डब्ल्यू एस सी। ये दस नंबर का है, दस नंबर का है ना। कहाँ कैपिटल वेस्टिंग रिप्लेसमेंट किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, दस साल का है, और कहाँ ये।
इसमें कैलकुलेटर का मिस्टेक, कैपिटल आ जाएगा प्रैक्टिस से। कैपिटल स्ट्रक्चर पहला लिखोगे, कैपिटल पैसा कहाँ कहाँ से उठा रहे हो, कुछ पैसे आपने कहाँ से उठाया, इक्विटी, कुछ पैसे डिबेंचर या डेट, और कुछ पैसे प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। यहाँ लिखोगे अमाउंट कितना, पाँच लाख, चार लाख, और तो टोटल मिलाकर कितना हो गया भाई, बारह लाख। अब यहाँ लिखा जाएगा वेट्स, इसलिए इसको वेटेड एवरेज बोलते हैं। मतलब टोटल बारह लाख में से पाँच लाख तो आपने किससे उठाया, इक्विटी से। वेट बताओ, परसेंटेज बताओ कि इस टोटल में पाँच लाख इक्विटी का कितना परसेंटेज है, पाँच लाख डिवाइडेड बाय बारह लाख। पर परसेंटेज ना बोल के आप सीधा फ्रैक्शन में बोल सकते हो कि पाँच लाख डिवाइडेड बाय बारह लाख कितना आ गया, पॉइंट फोर वन सेवन ले लो, पॉइंट के बाद तीन डिजिट लेंगे, है ना। ऐसे चार लाख डिवाइडेड बाय बारह लाख पॉइंट थ्री थ्री थ्री, और तीन लाख डिवाइडेड बाय बारह लाख पॉइंट टू फाइव जीरो, और इसका टोटल क्या होगा, वन। और नहीं भी होता तो ज़्यादा दिमाग में चला नहीं, हमको करना भी नहीं है टोटल, ठीक है। जैसे अकाउंटिंग में जब हमको फाइनल की बात करें तो बैलेंस शीट टैली करवाना होता तो हम कभी भी टोटल नहीं मारते, हम दो लाइन खींच देते दोनों तरफ, बस बात खत्म। आप करोगे फाइनल में, अभी क्या छोटे छोटे बच्चे यहाँ वेट हो गया, हाँ नहीं <laughs> हम तो टोटल ही नहीं करते थे, बस दो लाइन खींच दिया खत्म, टोटल वो खुद देख ले। तो फिर अब क्या करना है हमको, अब लिखना स्पेसिफिक कॉस्ट। केई आया था, केई कितना आया था बताओगे, पंद्रह, और केडी दस, और केपी बारह। अब मल्टीप्लाई कर दो weight into specific cost, weight into specific cost six point two five five, three point three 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 और थ्री, तो सब मिलाकर बोलो कितना आ गया, Twelve point five eight. यही तो आना था। देखा कितना डिजाइन बना के किया इस क्वेश्चन को, twelve point five eight eight percent. इसी को बोलते हैं वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ। बोलो मुश्किल चैप्टर है क्या? नहीं। आपकी किताब में फॉर्मूला भी लिखा हुआ है, लिख लो मेरे साथ, आप फॉर्मूले से भी कर सकते हैं। के ओ इसी को, के ओ का मतलब W S C, K E into W E plus K D into W D plus K P into W P. K E कितना है भाई? पंद्रह। वेट और इक्विटी का कितना है? Point four one seven plus दस into three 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 plus twelve into point two five zero. Answer उतना ही आएगा, आश्चर्य। पर ये मैं सीधा लिखवाता ना तो होश उड़ जाता कि क्या लिखवा रहे हो सर, के E W E के पी डब्ल्यू डी। ये अब भी समझ में आ रहा है, जब सीधा लिखवाता ना बिना एग्जाम्पल के नहीं होता। ठीक है, लिख लिया भाई। अब आई सी ए आई ने और एक फॉर्मूला लिखा है, हाँ इसी में बता दे रहा हूँ ना यार मैं, अलग से क्यों एग्जाम्पल। के सॉरी क्या लिखा, के ओ, के ओ इस इक्वल, लिख लो लिख लो, ये काम आएगा। हाँ, आगे जब कैपिटल स्ट्रक्चर थियरी आएगा उसमें एम एम मॉडल आएगा, बड़े बड़े लोग आएंगे, फिर परेशान हो जाओगे, इसलिए लिखो जो भी। इसमें कोई दिक्कत है? फॉर्मूला समझाऊं? पक्का ना? के into E, E plus P plus K P E plus D. हाँ, समझ रहा अभी इसमें आ, लिख, मेरा काम मेरी ड्यूटी है लिखवाना, क्योंकि कभी भी ये फॉर्मूला यूज करूंगा तो आप परेशान हो जाओगे।
अभी ऐसे
के डी इंटू बोलो D E plus P plus D. कुछ बच्चे तो ऐसे भी होते सर सुनो ना डी पहले लिख दे पी भी कुछ भी लिखो क्या फर्क पड़ा है। ठीक, बाकी समझ में आ गया ना? हाँ सर, आंसर आ गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव एट फाइव पर।
क्या हर एक फॉर्मूला जो मैंने लिखवा है उसका यूज है? यस। बेवजह मैं कुछ भी नहीं लिखवाऊंगा, बस इतना। इसकी याद आएगी आगे। हाँ, हंड्रेड परसेंट। चलो लास्ट एग्जांपल करते हैं, क्लास ओवर करते ठीक है। और आपको दूं बनाने के लिए, तभी तो मजा है यार, मैं तो बना ही लूंगा, मुझे आता भी है। तो अब आपका number, example, equity share capital ten thousand of rupees ten each, बताओ कितना है? Twelve percent share capital, five thousand shares of rupees hundred each आ गया पाँच लाख, और ten percent debenture, three hundred debentures of rupees thousand, तीन लाख। तो बताओ टोटल कितने का है? नौ लाख। अभी आपके कैपिटल स्ट्रक्चर नौ लाख रुपए का है टोटल फंड, और कहाँ कहाँ से लिया है? इक्विटी से, प्रेफरेंस से और डिबेंचर्स। अब मुझे तीन चीज देना है, क्या क्या? के ई और क्या?
के P K P K D.
के, के, के पी और के डी। क्या है? के ई। और मैं क्यों दूँ? डी जीरो दूंगा, डी जीरो, डी जीरो पाँच, डी जीरो है पाँच। और सर पी जीरो भी दोगे क्या? यस, चालीस। और सर ग्रोथ रेट ये दे दे, अभी दो मिनट में देता हूँ। ये लिखोगे पॉइंट नंबर टू। पहले पहले पूरा क्वेश्चन तब तक नहीं होगा तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो पॉइंट नंबर टू लिख रहे हैं। अब किसकी बात कर रहे हैं? प्रेफरेंस शेयर।
Preference shares of rupees 12% की बात होगी है ना, 100 each issued at 10% discount and redeemable after 5 years at 20% premium. Tax का रेट कितना दे दूं? टैक्स रेट 30%। और एक चीज बचा, डिबेंचर का इंफॉर्मेशन, 10% debenture issued at 10% premium and redeemable after 10 years. Calculate के ही निकालना निकालो, मत निक-, नहीं निकालना मत निकालो, आपकी मर्जी। मुझे चाहिए डब्ल्यू एस एस। अच्छा जी दे दूँ क्या? छः percent. Calculate W S C first, book value weight. रुक जाओ, सुन लो, देख लो, बाद में पछताना पड़ेगा आपका। डब्ल्यू एस सी सी निकालना, एक है बुक वैल्यू वेट और एक है मार्केट वैल्यू। सर ये आपने समझाया था क्या? अभी कुछ भी नहीं बता, ठीक है। लेकिन जो आप कर रहे थे ना डब्ल्यू एस सी सी, पहले स्पेसिफिक कॉस्ट तो निकालो, मतलब पहले वो बुक वैल्यू से, अभी ये हालांकि इन दोनों में अंतर नहीं समझाया, पर जो कर रहा था वो बुक वैल्यू से कर रहे थे, ये अमाउंट देख कर कर रहे थे। पहले स्पेसिफिक कॉस्ट निकालिए आप लोग और लिख कर निकालना है। मैं तो बोला ना एक ही एग्जांपल करवाऊंगा।
ये एक बार निकल जाएगा ना तो मुझे तीनों एक साथ बता देना, ठीक है। तो केपी आ गया, केपी 17.14 परसेंट, और केडी आ गया कितना, five point one
सेवन फाइव पॉइंट वन seven one seven
seven one percent. Sir तो अलग-अलग बच्चों से अलग-अलग गलती हुई है। हाँ, इसमें वन माइनस टैक्स कर दिया था क्योंकि मेरी भी गलती थी, मैंने टैक्स इधर चिपकाया था, इधर चिपकाना था, ठीक। हाँ, कॉन्सेप्ट। दूसरा टेन परसेंट डिबेंचर का मतलब सौ रुपए का दस परसेंट दस नहीं होता,
बारह। हजार का दस।
हाँ हजार का दस परसेंट सौ होता है।
बारह। तो बता वो फोर्टीन गलत है पॉइंट सेवन वन।
प्रेफरेंस शेयर
वेटेड एवरेज है।
यही भर तो गलत हुआ है ना, डब्ल्यू एस सी सी सही निकलता, उसमें क्यों टेंशन ले रहे हो।
वो कैसे वो कैसे सही आना
हम्म। चलो तो मेन काम तो कर चुके हैं हम, स्पेसिफिक कॉस्ट निकल गया।
बैलेंस शीट में 5.71 सबका आ चुका है तो मैं आके लेक्चर देना स्टार्ट करूँगा। 19.25 आ गया है, 17.14 भी हो गया, 5.71। अब जैसे इक्विटी शेयर बैलेंस शीट, आप तो अकाउंटिंग में एक्सपर्ट बच्चे हैं मेरे सामने। सवाल ये है कि बैलेंस शीट में जो लिखेंगे हम लोग, जैसे शेयर कैपिटल लिखते हैं, नंबर ऑफ शेयर्स तो हमको मालूम है, मल्टीप्लाई जो लिखते हैं बैलेंस शीट में अमाउंट, वो ये वाला लिखते हैं कि मार्केट प्राइस लिखते हैं बैलेंस शीट में, तो सिक्योरिटी प्रीमियम अलग से दिखाते हो। दस रुपए का शेयर चालीस रुपए में इश्यू किया तो तीस रुपए थोड़ी नहीं यहाँ मल्टीप्लाई, यहाँ चालीस, यहाँ तो हमेशा फेस वैल्यू लिखते हैं। It means मैं आपसे कह रहा हूँ कि बुक्स में क्या दिखता है। बुक्स में जनरली देखो, अगर मैं कहता हूँ ये शेयर का प्राइस दस रुपए है, ठीक है, अभी दस रुपए है और दस रुपए में इश्यू किया, लेकिन ऐसा है कि मार्केट में चालीस रुपए चल रहा है, तो आप मार्केट में तो डेली चेंज होता है, तो क्या बैलेंस शीट में भी शेयर कैपिटल डेली चेंज करते हैं? नहीं, बुक्स में आप ऐसे ही दिखाते हो और बुक्स में ये फिक्स होता है। तो अगर आप इस वेट से कर रहे हैं तो इसको बोलते हैं बुक वैल्यू वेट, ठीक है। बट अगर मैं दस हजार इंटू किससे मल्टीप्लाई करूं, चालीस से, तो वो जो रेट वेट आएगा, वो अमाउंट आएगा, वो आएगा market value. Sir specific cost में कोई चेंज नहीं होना है, बस दो तरीके, बुक वैल्यू मतलब बैलेंस शीट वैल्यू लेना और एक कौन सा वेट लेना आपको, मार्केट वैल्यू। दोनों से मैं करवा देता हूं और फिर मैं बताऊंगा कि मार्केट वैल्यू वेट और बुक वैल्यू वेट में से अच्छा कौन सा है, कौन सा लेना चाहिए। ये आज नहीं होगा, आज संभाल नहीं पाओगे, वो कल होगा, पर पहले कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो पहला क्या करें हम, डब्ल्यू एस सी सी टेबल बना के करते सजा कर। कितने कॉलम? पांच। स्पीड चाहिए कॉलम खींचने की। तो हम क्या निकाल रहे हैं डब्ल्यू सी सी? सबसे पहले किससे कर रहे हैं? बुक वैल्यू वेट। पहला आएगा हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर और एक आ जाएगा अमाउंट और यहाँ जाएगा वेट और यहाँ आएगा स्पेसिफिक कॉस्ट जो निकाला है और सब फिर वेट इनटू स्पेसिफिक कॉस्ट हो जाएगा, ठीक है। बोलो जी, सबसे पहला पैसा कहाँ लगा आपका? इक्विटी शेयर कैपिटल। कौन सा वैल्यू लिखना? बुक वैल्यू एक लाख। शेयर कैपिटल पाँच लाख और डिबेंचर कितना आ गया?
सर टोटल आ गया नौ लाख। ये ए, मालूम है ना ये फिक्स होता है बार बार वो। हाँ सर इतना तो हमको आइडिया है। Point one point point three तो पाँच और तीन आठ और एक नौ हो रहा है, ठीक है चल जाएगा। Specific cost nineteen point two five, seventeen point one five point one point nine nine zero three ले लेता हूँ, वन थ्री सेवन ठीक है, nine point six five seven चल जाएगा। कौन सा वाला कोई बताएगा? ये कौन बताया था मुझे? Nine point five one three. चलो डब्ल्यू एस एस सी बोलो। Thirteen point five five. अब किससे कर रहे हैं हम लोग? मार्केट वैल्यू। फिर से ऐसी टेबल बनाओ। ये था बुक वैल्यू से, अब किससे करने जा रहे हैं? मार्केट हो गए हैं। चलो मेरा भी टेबल बन गया। मार्केट वैल्यू टेबल बनाओगे, टेबल वापस। अब देखना ध्यान से, इक्विटी शेयर मुझे जो लिखना है इक्विटी शेयर कैपिटल का मार्केट वैल्यू लिखना। बताओ नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, मार्केट प्राइस कितना है? चालीस, चार लाख। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पाँच हजार, मार्केट प्राइस कितना है? नब्बे रुपए में इश्यू कर रहे हैं तो मतलब नाइन्टी रुपीज होगा उसका, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। ऐसे किसकी बात कर रहे हैं हम? डिबेंचर तीन सौ इंटू ग्यारह सौ, तीन लाख तीस हज़ार, सबको जोड़ देते हैं। चार चार पचास, तीन अस्सी, ग्यारह लाख अस्सी हज़ार।
ग्यारह अस्सी।
Weight zero point three three nine, three eight one, two eight. Specific cost में कोई चेंज नहीं होगा। स्पेसिफिक कॉस्ट निकला था हमारा nineteen point two five, seventeen point one four, five point seven one, six point five two six, five three zero. ठीक है, कल डिटेल में डिस्कशन करेंगे क्या मार्केट वैल्यू, क्या बुक वैल्यू, क्या लॉजिक है इन सब के पीछे और फाइनेंस में क्या काम आने वाला है। ठीक है, क्लास ओवर कर रहा हूँ, हालांकि अभी एक ही बजा है, पर चलो ठीक है, संभाल भी झेल भी नहीं पाऊँ।